चल रहे खराब दोर के बाद एक बार फिर से बॉलिवुट का सिक्का चल निकला है और पठान टाइगर थ्री जैसी फिल्म में हिट हो रही है वही एक और फिल्म जो आने वाली है जिसका जोरो शोरो से नाम चल रहा है यह फिल्म है फायर ओफ लव रेड़ इस फिल्म को डिरेक्ट कर रहे हैं मशूर डिरेक्टर अशोग त्यागी जिनके नाम पहले से ही कई लाजबाव मूविस को डिरेक्ट करने का एक्सपिरियंस रहा है और यह भी मूवी कुछ अलग ही अंदाज में लोगों का मरुरंजन करने आ रही है बतादे की 1985 में फिल्म सूखियां का निर्देशन कर अशोग त्यागी सुडखियों में च्छा गए इसके बाद उन्होंने अंधेरगर्दी रिटन अफ ज्वेल थीफ भारत भागी विधाता जैसी सफलतम फिल्मों का निर्देशन कर बॉलिवुड में अपनी एक अलग प सक्षी भरत दाबोलकर कमलेश शावन जैसे कलाकार हैं अपनी आने वाली फिल्म के प्रमोशन के लिए अशोग त्यागी ने नौइड़ा स्थित मार्वल स्टूडियों में मीडिया से बातचीत की आईए जानते हैं अशोग त्यागी ने क्या कुछ कहा फिल्म के बारे में मैं बता दूँ आपको कि 1985 में मेरी पहली फिल्म सुर्खियां रिलीज हुई थी और उसके बाद में लगातार अंधेर गर्दी, रिटरन ऑस जूल तीफ, भारत भागे विधाता, इट्स रॉकिंग, दर्दे डिसको, रियासत, वाय किल्ड गांधी, ये सारी फिल्में रिल डॉक्यू ड्रामाज हैं, एक ओशो के ऊपर, मेरा सपना, मेरा भारत, और एक फिल्म उद्योग में एक स्ट्राइक हुई थी, 1986 में उस पे एक मैंने डॉक्यू ड्रामा बनाया था, ऐसे करके 10 फिल्में मेरी अब तक दर्शकों के सामने आ चुकी हैं, और मेरी 11 फिल्म, फ आ रही है, और ये दर्शकों की एक अपनी फिल्म है, और दर्शकों को जिस प्रकार के मनोरंजन की अपेक्षा है, आज के नव युवक दर्शक को, आज की नव युवा पीडी को, डिजिटल खिलोनों से खेलती हुई, नव युवा पीडी को, जिस प्रकार के एक सेनिमा क की जरूरत है मनोरंजन की इस तर पर वो फिल्म हम लेके आ रहे हैं चौबिस नोवंबर दो हजार तेईस को फायर आफ लव रेड तब टाइगर थ्री का तीसरा हफता चल रहा होगा और हमारी फिल्म रिलीज होने के एक हफते के बाद एनिमल आ रही है रनवीर कपूर जी की और सैम बहादूर आ रही है विक्की जी की और इन सब फिल्मों को जो हम से पहले से चल रही हैं और जो हमारे बाद में आने वाली हैं उन सब को मेरी और से हर्दिक शुब कामना है सर्व मेरी पिक्चर में ना मैं बहुत ही विनम्रता जितनी विनम्रता जितनी विनम्रता का इमेजन किया जा सकता है जब से स्रिष्टी का प्रारंब हुआ जब तक स्रिष्टी का अंत होगा उसकी जितनी कौन्टिटी है उससे भी सो गुनी विनम्रता के साथ मैं ये ऑन कैमरा भूलना चाहता हूँ कि अगर मेरी फिल्म को एक हफ़ता ओपन मिल गया तो उसके बाद उसके सामने किसी का भी खड़ा रहना बहुत मुश्किल हो जाएगा क्योंकि इतनी उसमें लोकप्रिय था उसमें लोकप्रिय होने के इतने गुण हैं और मेरी उसमें चालिस साल की तपस्या है और मैंने पूर्ण तहाँ ये फिल्म दर्शक को और उनके मनोरंजन को मस्तिश में रखके बनाई है वो मैंने अपनी कोई क्रियेटिव अर्ज को फुल्फिल करने के लिए अपने को कोई अपने नाम को कोई बड़ापन देने के लिए कुछ भी हासिल करने के उद्देशे से मैंने ये फिल्म नहीं बनाई मैंने ये फिल्म पूर्ण तहाद दर्शकों का मनुरंजन करने के लिए बनाई है और मैं फिल्म देख चुका हूँ और मेरा पिचर को देख देख के मेरा मन नहीं बरता इतनी आनंद दायक इतनी मनुरंजक फिल्म मैं तो डिरेक्टर बाद में हूँ दर्शक पहले हूँ मैं बच्पन से फिल्में देख रहा हूँ चलती का नाम गाड़ी मदुमती के टाइम से आज तक और मैं बार बार लोगों को बोल रहा हूँ यार मैंने इतनी फिल्में देखी हैं मैंने अरादना पिक्चर मेरी आँखों के सामने रिलीज हुई है राजेश कन्ना सुपर स्टार बना जंजीर पिक्चर मेरी आँखों के सामने रिलीज हुई और उसमें अमिताब बच्चन सुपर स्टार बना एक ट्लॉप एक्टर से एक मेरे सामने डर पिक्चर रिलीज हुई है जिसके अंदर शारुक खान जो है वो सुपर स्टार बना एक विलेन के रोल में यह सब घड़ना है मेरी आखों के सामने घटित होई है एक कुछ वैसी ही घड़ना रेट के साथ घटित होने जा रही है कृष्णा अभिशेक के लिए he is going to transform into a superstar with this picture not because the picture is directed by me but because the screenplay the film is so so beautiful so deadly it keeps you grip उसकी cinematography उसका visual design उसका sound design उसका background music उसका dial everything is so superlative जिस तरीके से कोई भी व्यक्ति जब कहता है कि मुझे इनकी सेवा करनी है तो उसी तरीके से दर्शकों की जो सेवा करने के लिए मेरे दिर्देशन में जो सारी टीम ने मेहनत की है वो अतुलनी है उसको देखकर दर्शक गद गद हो जाएंगे उनको बहुत मनुरंजन मिलने वाला है और कृष्णा अभिशेक का जो अभिने है वो उसको रजेश खना, अमिताब बच्चन, शारुख खान के लेवल का सुपर स्टार बना देगा, एक्चुली जो करेक्टराइजेशन है वो उस तरीके का है कि ये रोल इनी प्रकार के किसी अभिनेता द्वारा ही प्ले किया जा सकता था, उसने बहुत सक्सेस्फुली प्ले किया, उसका परडाम ये निकल के आने वाला है कि he is going to turn into a सुपर सुपर स्टार ओवरनाइट, फ्राइड़ को पिच्चर रिलीज हो रही है, चौविस तारीक को 26 नवंबर तक कृष्णा अभिशेव अगला सुपर स्टार डिकलर हो चुका होगा उसका मैं रहीजन ये बताना चाहूँगा कि सर आप तो बचे हो、 आप अब भी पैदा होगये लेकिन मैंने अराधना का कोई promotion नि देखा। मैंने जन्जीर का कोई promotion नि देखा। मैंने डर का कोई promotion नि देखा। यह हम बाद में जाएंगे प्रोमोशन के उपर यह किस ने चालू किया क्या है एक्शली मुझे यह पता नहीं क्यों मैं फिल्म इस्टूट से निकल के आया हूँ लेकिन उस सब बात कि मुझे ऐसा अंदर से ऐस एक क्रियेटिव आर्टिस्ट मुझे ऐसा महसूस हुआ कि फिल कि दर्शक अकरशित होता है कोई फिल्म के अंदर नहीं कोई मिस्टिरियес क्वालिटी होती है और वह मैं सूछता हो कि उसको कितनी सियारिटी के साथ में और दर्शका अब को सबसे बड़ा जो सिनिमा का सबसे बड़ा लिमिटेशन था उसका जो असली बैस है वह शूटिं पे फैनेंसर माजود रहेगा, प्रडुसर माजود रहेगा, सुपरस्टar माजूद रहेगा और निर्धे शग जो है, वो इनकी ही सेवा में लगा रेता है, निरंतर, पिक्चर बनाते हुए लेकिन पिक्चर का जो असली बॉस है वो दर्शक है, तो अगर कोई भी फिल्म इस तरह से बनाई जाएगी कि जब उसकी शूटिंग चले तो निर्देशक 24 गहटे इस बात का ध्यान रखे यह जो शूटिंग चल रही है यह दर्शकों के लिए चल रही है तो दर्शकों को कैसा लगेगा अगर वो हमेशा उनका ख्याल रखेगा तो निश्चत ही ऐसी प्रड़क्ट निकल के आएगी और चूटिंग उस प्रड़क्ट में से दर्शकों के प्रती प्रेम है वो डिजिटली एनकोड हो चुका है वो जैसे डिजिटल एरेना में जाएगा वो ऑडियंस को आट्रेक्ट करना चालो करेगा ऑडियंस को कुछ अपना पन लगेगा जैसा कि फायर ओफ लव रेट के साथ मैं देख रहा हूं कि दर्शकों को कुछ अपना पन लग रहा है और वो हम कुछ करते हैं सोशल मीडिया पे और लोग अपने आप लग जाते हैं, उसको अपने गुरुप्स में चला रहे हैं, कहां कोई कहां कहां कर रहे हैं, किस-किस का मैं धन्यवाद करूँ सर, ये थेटर के लिए आ रहे हैं, पीवे आ, रायनॉक्स, सेने पोलिस, ये तो इसके मल्टिप्लेक्स थेटर्स हैं, और इसके लवाद जितने भी सिंग्वल प्लेक्स हैं, जो अच्छे हैं, अच्छी कंडिशन में हैं, और सभागे से क्या हुआ है, कि इस वर्ष पठान के चलने से, गदर टू के चलने से, जवान के चलने से, इस सब पिक्चरों के चलने से, बहुत सारे सिंगल स्क्रीन जो बंद होने की कगार पर खड़े हुए थे, वो पुनर जीवित हो गया हैं, और ऐसे इस थेटर्स को भी रेड पिक्चर बहुत आकर्शित कर रही हैं, और जो existing है उनको तो करी रही है और छोटे शहरों में भी जो multiplex जैसे cinema है वो सभी आयनौक्स पीवी आर नहीं है और भी brand है तो हर जगे लग रही है अल ओवर इंडिया यह फिलम अभी theatrically आ रही है उसके बाद में OTT पे आएगी चार-छे हफ्ते आट अफ्ते दिखते हैं जब भी time होईगा तब आ जाएगी उसको मैं कोई message नी देना चाहता सर message देने को बड़े बड़े लोग बैटे हुए है हमारी प्रदान मंत्री सबसे बड़े messenger है फिर उनके जो विरोधियां वो बहुत अच्छे messenger है फिर बागे शोर दाम बाबा बैटे हुए है फिर और बहुत से हैं और हर आदमी WhatsApp पे एक दूसरे को लेक्चरी पेल रहा है तो मेरे को इस picture के माद्देव से कोई ना तो message देना है ना कोई lecture पेलना है मैं सिर्फ दर्शकों का मनरंजन करना चाहता हूँ बे फिक्र होके आईए हाल में आईए आपको ऐसा मनरंजन मिलेगा जैसे आपने आज तक कम से कम हमने देखा है लेकिन पिछले बीस साल में नहीं आया तो आज की जो वरतमान जैनरेशन है उसने इस प्रकार का मनरंजन नहीं देखा प्लीज आईए देखिये और लाभान वित होईए धन्यवाद सर बजट से क्या मतलब है ये एक मिस ये एक्चुली क्या हो गया है कि पैसा जो लग रहा है फिल्मों में वो किसी व्यक्ति का नहीं लग रहा है वो और्गनाइजेशन का लग रहा है कॉर्पोरेट जिसको भूला जा रहा है कॉर्पोरेट का जो पैसा है वो पॉब्लिक का पैसा है तो जो लोग पैसा खरच रहे ना उनकी जेब से नहीं जा रहा तो इसके लिए वो इतनी लेविशली वो खरच रहे ये एक अब मैस की गहराई में जाके शत्रू अपने बनाना नहीं चाहता इस पर हम फ्लटफॉर्म पे लेगिन एक गलत इशा में चले गए हैं वो ह चैन्जा बनाने के लिए बजट की जरूरत नहीं है इतनी जितने की एक स्टोरि की उस स्टोरी के ट्रीटमेंट की इमोशन की और वो पूरी की पूरी ग्रामर वो पूरी की पूरी ग्रामर जो वीशानतराम, महभूब खान, गुरुदात, द Millндरॉय, राजकुपूर इन प को सोच के काम करेंगे तो हम को कोई हर पिक्चर मुगले आजम नहीं होती, दो बीगा जमीन भी हिट होती है, अवारा का बजट मुगले आज़म के कहिंहीं असपास भी नहीं है, तो यह जो आपने बजट को技 इतना हुआ बना दिया यह एक एक तरह का बलफ है एक एक तरह का स्कैम है और जितनी जल्दी यह खत्म हो जाए सब के लिए अच्छा होगा